हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मै चैनल लानविद माही आज 17 अक्टूबर 2022 है और आज के करंट अफेर्स के जितने भी इंपोर्टेंट क्वेशन्स बन सकते हैं वो हम आज इस वीडियो में डिसकस करेंगे और उससे रिलेटिट फैक्स भी मैं आपको बताऊंगी तो आप पू महां आपको सारी पीडियफ एक जगह मिल जाएंगी तो चलो फिर स्टार्ट करता है पर्स्ट क्वेशन इस प्रधान मंत्री किसान सम्मान सम्मेला 2022 का उद्घाटन कहां किया जाएगा सो करेक्ट एंसर इस दी नई दिल्ली सेकिंड क्वेशन इस कौन सा राज्य नोभी विश्व आयूर्विद कॉंग्रिस और आरोग्य एक्सपो की मेजबानी करेगा सो करेक्ट एंसर इस सी गोवा थर्ड क्वेशन इस ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत कौन से इस्थान पर रहा है सो करेक्ट एंसर इस दी 107 फोर्ट क्वेशन इस जन्वरी 2023 में सत्रवा प्रवासी भारतिय दीवस कहां आयोजित किया जाएगा सो करेक्ट एंसर इस बी इंदॉर् फिफ्थ क्वेशन इस अगस्त महा में देश का ओध्योगिक उत्पादन कितने प्रतिशत घट गया है सो करेक्ट एंसर इस इस जीरो पॉंट एट पॉसंट सिफ्थ क्वेशन इस वर्ड उनिवर्स्टी रैंक्टिंग 2023 में कौन शीर्ष पर रहा है सो करेक्ट एंसर इस बी आया एससे बंक रोल सेवंथ क्वेशन इस केंद्र सरकार ने किस नदी पर भारत के पहले सस्पेंशन ब्रज को मंझूरी दी है सो करेक्ट एंसर इस बी कृष्णा 8th question is 5. दक्षिन एशियाई भूविज्यान सम्मेलन कहां शुरू हुआ है So correct answer is B. जैपुर 9th question is Public Affairs Index 2022 में कौन सा राज्य शीषपर रहा है So correct answer is C. हर्याना यह index दो केटेगीरी में जारी किया गया है 18 बड़े राज्यों में हर्याना शीषपर रहा है 10 छोटे राज्यों में सिक्क्यम शीषपर रहा है 10th question is पार्ट सत्पती को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है So correct answer is C. बोस्नियान हर्जगोविना 11th question is कौन से शेहर ने वर्ड ग्रीन सिटी अवोर्ड 2022 जीता है So correct answer is C. हैद्रबार्द 12th question is किस राज्य के मुख्य मंत्री ने सार्व भौमिक स्वस्थे बीमा योजना शुरू की है So correct answer is D. नागलन 13th question is लीश 2022 रिपोर्ट में भारत के कितने राज्यों और केंद्र शाशित प्रदेशों को अचीवर्स के रूप में वर्गी करत किया गया है So correct answer is D. 15 14th question is भारतिये रेल्वे माल ढुलाई के लिए पहली वंदे भारत ट्रेन किन दो शहरों के बीच शुरू करेगा So correct answer is C. दिल्ले और मुंबई 15th question is किस टीम ने फुटबाल टोर्नमेंट सुब्रतो कब 2022 का खिताब जीता है So correct answer is A. नागलन 16th question is विश्व छात्र दीवस कम मनाया जाता है So correct answer is C. 15 अप्टूबर 17th question is पेटीम ने कार्ड उपकरनों को रोल आउट करने के लिए किस बैंक के साथ सहयोग किया है So correct answer is C. जन स्मॉल फाइनस बैंक 18th question is एनस्डियल ने ओएंडीसी में कितनी हिस्सेदारी का अधिक रहन किया है So correct answer is A. 5.6% 19th question is वज्ञानिकों ने किस देश में एक नया पारिश स्थिती की तंत्र दे ट्रापिंग जोन खोजा है So correct answer is B. माल देव 20th question is समुद्रे विवात पर किन देशों ने एतिहासिक समझोते पर हस्ताक्षर किये है So correct answer is C. उपर एक दोनो Thanks for watching my video अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप लाइक करें, कॉमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें Thank you